हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल A K SAH स्टडी में। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम लोग जो है नंबर सिस्टम का एक बेहतरीन सा टॉपिक स्टार्ट करेंगे, जो आप, आपका जो है नंबर सिस्टम में सबसे कठिन आपका जो है ये आपका टाइप बनता है। और इस क्वेश्चन को आप बनाने में हो सके आपको जो है मिनटों लग जाता होगा और बेहतरीन टाइप है आपका। ठीक है, आज हम लोग पढ़ेंगे, अभी आपको क्वेश्चन दिखाएंगे, है कि नहीं। सबसे पहले तो आप सभी को बताना चाहते हैं कि सबसे पहले आप जो है अपने तबीयत मतलब स्वास्थ्य पे आप ध्यान इस समय जो है जरूर दीजिएगा। अगर हो सके अगर आप बाहर होंगे, जैसे अगर हो सके अगर आप जैसे इलाहाबाद से आपका क्लास चल रहा है तो अगर आप बड़े शहर में अगर रह रहे हैं तो आप अपने स्वास्थ्य पे आप ज़रूर इस समय ध्यान दीजिएगा। अभी मेरे पूरे बिल्डिंग में जो है आपका जो है सभी लोग को जो है लगभग कोरोना पॉजिटिव थे, उसमें हम भी थे। आपको बता दें कि आठ दिन तक जो है हम लोग बेड से जो है उठ नहीं पाए। मतलब देखिए दोनों डोज लगा है, डोज वन और डोज टू दोनों लगाएं, फिर भी क्या है ना कि आपको जो है इतना वीक कर देगा कि आप सोच भी नहीं सकते, है कि नहीं। बाकी बात तो आपका जो है तबीयत में ज़्यादा कुछ बिगड़ेगा नहीं, लेकिन वीकनेस आपका जो है स्ट्रीम लेवल का होगा, तो इससे आप थोड़ा सा बच के रहिएगा, ठीक है। और आज आपका रेलवे तरफ से तो खुशखबरी आया ही आया है, है कि नहीं। ये खुशखबरी क्या है, ये हम लोग का हक है, है कि नहीं, इसको हम लोग खुशखबरी नहीं बोल सकते। तो चलिए आज आपका एक क्लास रिकॉर्डिंग मिलेगा और हम 26 जनवरी के दिन आज का जो है ये क्लास हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। बहुत ही बेहतरीन सा ये आपका टॉपिक है और आपको एक मिनट में जो है हम आपको 10 क्वेश्चन जो है करने सिखाएंगे। एक मिनट में 10 क्वेश्चन करेंगे, बशर्ते आपको जो है हमको 15 से 15 मिनट, 15 से 10 मिनट जो है आपको ध्यान से केवल सुनना है। हम जो बता रहे हैं उसको बारीकी से आप केवल सुनिए और समझने की कोशिश करिए। 10-15 मिनट आपको कुछ भी नहीं सोचना है, ना कुछ लिखना है। क्लियर है? पहले एक बार आप समझिए, उसके बाद आप जो भी लिखना होगा आप लिख लीजिएगा। और आपको बेसिक हम नहीं बताएंगे क्योंकि बेसिक ऑलरेडी आप पढ़ चुके होंगे और ये आपका जो है रेलवे में पूछा ही पूछा जाएगा और हमेशा आगे भी पूछा जाएगा। जैसे आपका अभी N T P C C B T two होगा, आपका ग्रुप डी होगा, वहाँ पूछा ही पूछा जाएगा। और जो आपको क्वेश्चन करवाएंगे आपको 2018 में पूछा गया है, 2019 और 2020 में आपका रेलवे में पूछा गया ही क्वेश्चन है। क्लियर है? तो इस टाइप से जो है यहाँ जो है बहुत सारा क्वेश्चन पूछा है, लेकिन हम मात्र 10 क्वेश्चन कराएंगे। उसके बाद खुद बाय खुद आप जो है सभी क्वेश्चन को इजिली चंद सेकंडों में आप सॉल्व कर लेंगे। क्लियर है? चलते हैं, जो हम आपको बता रहे हैं उसको आप ध्यान से केवल सुनिएगा, ठीक है। चलिएगा, सब कुछ वीडियो सही है, साउंड वाउंड सही है, चलिए ठीक है। देखिएगा, सबसे पहले हम क्या समझाना चाह रहे हैं, देखिए ये टाइप है, ये टाइप का नाम है आपको जो है अंकों के, अर्थात कोई भी संख्या के अंकों को पलटने के बाद जो आपका आ, संख्या बनता है उसके आधार पे जो आपका प्रश्न आता है। क्लियर है? अर्थात संख्या के अंकों को पलटने के आधार पे इस टाइप का आप नाम दे सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं, पहले आपको क्वेश्चन दिखा दें। देखिए इस टाइप का आपका क्वेश्चन बनता है। क्या बोला है, क्वेश्चन क्वालिटी सही है, चलिएगा। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन आपका इक्वेशन बनने वाला है। ये आपका अगर आप Basic से बनाएंगे तो ये आपका इक्वेशन बनेगा। इसको हम लोग मात्र तीन से चार सेकंड में जो इस क्वेश्चन को हम लोग खत्म कर देंगे। लेकिन हाँ, जो पहले हम पंद्रह मिनट बताएंगे उसको आपको ध्यान से सुनना पड़ेगा तो ही आप बना पाएंगे, अन्यथा फिर आप नहीं बना पाएंगे। क्लियर है? देखिए आपका जो है दस क्वेश्चन टोटल हम लोग लिए हैं, इससे दस क्वेश्चन हम लोग करेंगे, ठीक है। देखिए सब आपका जो है दो हज़ार सोलह में आपका पूछा है, सब जो है आपका दो हज़ार सोलह में दो हज़ार उन्नीस में आपका ये पूछा गया क्वेश्चन है। तो सब मतलब ये टाइप आपका वही है, केवल हम लोग दस क्वेश्चन कर लेंगे, उसके बाद आपका जितना भी क्वेश्चन पूछा है आप इजीली सॉल्व कर लेंगे। और हम लोग Basic नहीं सीखेंगे, एक चीज़ बता दे रहे हैं, Basic हम लोग नहीं सीखेंगे। Basic ऑलरेडी आप लोग जानते होंगे, है कि नहीं, क्योंकि इतना दिन से आप लोग पढ़ रहे हैं तो आप लोग इतना तो आपको पता ही होगा। चलिएगा अब हम लोग डायरेक्ट चलते हैं कॉन्सेप्ट पे। तो हम लोग दस क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन मात्र एक मिनट में करेंगे, बशर्ते आपको जो है अभी हम जो आपको समझाना चाह रहे हैं उसको आप जरूर समझिएगा। अभी आपको जो है पंद्रह मिनट जो समझाएंगे उसको आप ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही अच्छा अच्छा कॉन्सेप्ट आपको अभी बताने वाले हैं। क्लियर है? चलिएगा इसको थोड़ा बैक कर लेते हैं। चलिए देखिए इसका टाइप आप लिख सकते हैं कि आपको जो है संख्या के अंकों को पलटने के आधार पर इस तरह से आप हेडिंग डाल सकते हैं। क्लियर है? चलिएगा सबसे पहले देखिए, अगर हम आपको बोलें कोई भी संख्या है, जैसे अगर एक संख्या ले लेते हैं थर्टी सेवन, क्या ले लिया थर्टी सेवन, बताइएगा ये थर्टी सेवन आप जानते हैं कि ये आपका जो है दो अंकों की संख्या है, है कि नहीं, दो अंकों की संख्या, ध्यान दीजिएगा दो अंक की संख्या, ये आपका क्या है, तो आप बताएंगे ये आपका इकाई अंक है, ये आपका क्या है दहाई अंक है। अगर हम बोलें कि इस संख्या के अंकों को आप पलट दीजिए, अर्थात इकाई वाला स्थान को क्या करिए आप दहाई वाले स्थान पे ले जाइए और आपका दहाई वाला जो अंक है उसको आप इकाई पे लाइए, तो आपका संख्या क्या बन जाएगा। तो आप बताएंगे कि संख्या जो है जब हम इसको इंटरचेंज कर देंगे, इसके अंकों को जब हम पलट देंगे तो आपका जो नया संख्या बनेगा वो क्या बनेगा, सेवेंटी थ्री बनेगा। बनेगा कि नहीं बताइए? इसको आप यहाँ रख दें, इसको यहाँ रख दें, सेवेंटी थ्री बनेगा, है कि नहीं। इसी तरह से अगर हम आपको बोलें एट्टी थ्री है, इसको आप इसके अंकों को पलटने के बाद संख्या क्या बनेगा, तो आप बताएंगे थर्टी एट बनेगा। इसी तरह से अगर आपको पूछें फोर्टी सेवन है तो क्या बनेगा, बताएंगे सेवेंटी फोर बनेगा। बनेगा कि नहीं? और कुछ एग्जाम्पल ले लें, जैसे अगर आप देखेंगे, जैसे अगर हम ले लें एट्टी फोर, अगर एट्टी फोर ले लेते हैं तो क्या बनेगा, तो आप बताएंगे फोर्टी एट बनेगा। इसी तरह से कुछ बनेगा। तो अगर एक दो और ले लेते हैं, जैसे थर्टी सिक्स है, सिक्सटी थ्री ले लीजिए, सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री नहीं ना लिए हैं, चलिएगा अगर सिक्सटी थ्री है तो क्या हो जाएगा, तो आप बताएंगे थर्टी सिक्स हो जाएगा। क्लियर है? अगर सेवेंटी फोर है तो क्या हो जाएगा? तो आप बताएँगे फोर्टी सेवन हो जाएगा। इस तरह से कुछ होगा, अर्थात इसके अंकों को पलटने के बाद ये हो जाएगा। तो आप देख रहे होंगे कहीं संख्या बड़ा बन जा रहा है, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं संख्या बड़ा बन जा रहा है, यहाँ आपका छोटा बन जा रहा है, यहाँ फिर बड़ा बन जा रहा है, पलटने के बाद यहाँ छोटा बन जा रहा है। तो आप ये सबसे पहले बताइए कि संख्या बड़ा कब बनता है, बताइए संख्या कब बड़ा बनता है। तो देखेंगे अगर आप गौर करेंगे तो संख्या तब बड़ा बनेगा जब आपका, इसको हम लोग बोलते हैं मूल संख्या। अगर लिख सकते हैं आप, ये क्या है आपका मूल संख्या, क्या है? मूल संख्या, अर्थात ये आपका जो है परिवर्तन के बाद जो है बना संख्या। तो आप देखिए संख्या बड़ा कब बन रहा है, संख्या तभी बड़ा बनता है जब आपका इकाई अंक दहाई अंक से बड़ा होता है, तो ही आपका संख्या बड़ा बनेगा। क्या बला, क्या बोले एक बार फिर से समझिएगा। बोले कि जब आपका इकाई अंक, ये इकाई अंक है, ये दहाई अंक है, जब आपका इकाई अंक दहाई अंक से बड़ा होगा तो आपका संख्या बड़ा बनेगा। जब आपका इकाई अंक दहाई अंक से छोटा होगा तो आपका संख्या छोटा बनेगा। फिर से एक बार देखिए यहाँ क्या है कि आपका इकाई अंक जो है बड़ा है, इसीलिए जो पलटने के बाद जो आपका संख्या बना वो क्या बना है, बड़ा बना है। यहाँ देखिए आपका इकाई अंक जो है छोटा है, ढाई अंक से छोटा है कि नहीं, आठ बड़ा है कि तीन बड़ा है, बताएँगे आठ बड़ा है, अर्थात यहाँ जो है आपका इकाई अंक जो है आपका छोटा है, इसीलिए पलटने के बाद आपका छोटा संख्या बना। फिर देखिए यहाँ, यहाँ क्या है, इकाई अंक बड़ा है तो आपका पलटने के बाद बड़ा बना, यहाँ छोटा है तो पलटने के बाद छोटा बना, क्योंकि चौरासी है, चौरासी से कितना बन गया आपका अड़तालीस बन गया, छोटा बना कि नहीं। तो आप ध्यान रखिएगा संख्या कब बड़ा बनता है, तो आप बताएँगे कि जब कोई संख्या का इकाई अंक अगर बड़ा होता है तो पलटने के बाद बड़ा बनता है, अगर छोटा होता है इकाई अंक तो छोटा बनता है। क्लियर है? अब आगे चलते हैं, समझिएगा आगे ध्यान दीजिएगा, इतना आप समझ गए कि संख्या बड़ा कब बनता है, संख्या छोटा कब बनता है पलटने के बाद। तो आप बताएँगे अगर मूल संख्या का इकाई अंक बड़ा है तो पलटने के बाद बड़ा बनेगा, अगर छोटा है तो पलटने के बाद छोटा संख्या बनेगा। यहां तक क्लियर हो गया होगा, उम्मीद करते हैं कि आप यहां तक जो है आसानी से समझ गए होंगे। अब देखिए अब क्या बोल रहे हैं, समझिएगा यहां तक। अब क्या बोल रहे हैं कि आप इनको जोड़िए, कुछ को जोड़िए कुछ को घटाइए, तब देखिए आपको जो है क्या समझ आ रहा है। तो आप इनको अगर आप जोड़ते हैं, कुछ को हम जोड़ेंगे कुछ को हम घटाएंगे, अगर आप इनको जोड़ेंगे तो बताइएगा क्या होगा, क्या होगा। पहले आप जोड़िए इसको, अगर आप जोड़ते हैं तो क्या पाएंगे, जोड़िए आप, ऐड करिए इसको, अगर आप ऐड करेंगे तो क्या पाएंगे, तो आप देखेंगे अगर आप इसको जोड़ते हैं तो कितना हो जाएगा, 110 हो जाएगा, यही होगा, 110 हो जाएगा। कितना हो जाएगा तो बताएंगे 110 हो जाएगा। इसको आप जोड़िए तो आप देखेंगे सात तीन आपका ग्यारह हो गया, 121 हो गया, कितना हो गया, 121 हो गया। अब बताइए यहाँ इसको अगर आप जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, तो आपका यहाँ भी 110 ही होगा, है कि नहीं, 110 होगा। क्लियर है? तो आप देखिएगा, देखेंगे ये आपका 120 होगा, सॉरी 120 होगा। क्लियर है? चलिएगा, क्लियर है? सात चार ग्यारह, एक सेकेंड, सॉरी, एक सौ इक्कीस होगा। अब देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, देखिए ये आपको रिकॉर्ड इसलिए दे रहे हैं, इसको हम एडिट नहीं करेंगे, जो बन जाएगा उसी तरह से डाल देंगे, लेकिन इसको हम रिकॉर्डिंग इसलिए पढ़ा रहे हैं ताकि आपको अच्छे से समझा सकें। नहीं तो लाइव क्लास रहता है तो फिर जो है कमेंट की तरफ ध्यान चला जाता है और फिर जो है अच्छे से समझा नहीं पाते हैं, ना ही आप समझ पाते हैं। क्लियर है? तो इसीलिए जो है ये रिकॉर्ड क्लास जा रहा है और हम लोग जो है 40 मिनट मैक्सिमम आपका हो सके 40 मिनट में हम लोग समेट लेंगे इसको। क्लियर है? चलते हैं आप आगे। देखिए इसका डिफरेंस आप लीजिए, अगर आप डिफरेंस लेते तो क्या पाएंगे? अगर आप डिफरेंस लेंगे तो इसका कितना हो जाएगा? हो जाएगा 36। अगर इसका आप डिफरेंस लेंगे तो कितना हो जाएगा? तो ये हो जाएगा 27। अगर इसका आप डिफरेंस लेंगे तो कितना हो जाएगा? तो बताएंगे ये हो जाएगा आपका 36, यही होगा। क्लियर है? अब देखिएगा ये आपका हो जाएगा, एक सेकेंड यहाँ मिस्टेक था। देखिए इसका हम कंसेप्ट समझाना चाहते हैं कि एक्चुअल में होता क्या है। देखिएगा यहाँ आपका जो है ये आपका डिफरेंस हो जाएगा आपका 24 और 3 कितना हो जाएगा, यहाँ भी आपका 27 ही होगा। क्लियर है? अब ध्यान दीजिएगा, चलिए यहाँ तक सम, अब यहाँ देखिएगा, यहाँ जो आपका आ रहा है 110 आया, यहाँ आपका 121 आया, यहाँ कितना आया आपका 121 आया, यहाँ डिफरेंस लिए तो 36 आया, यहाँ अगर डिफरेंस लिए तो 27 आया, यहाँ डिफरेंस लिए तो कितना आया 27 आया। देखिए एक्चुअल में जो आपका आ रहा है, जो सम करने पे जो आपका आ रहा है वो आप देख रहे हैं ग्यारह का मल्टीपल आ रहा है। कितना का मल्टीपल आ रहा है? ग्यारह, अर्थात ग्यारह का गुणज, अर्थात ग्यारह से जो है आपका भाग लग जाए। गुणज आप जानते होंगे, तो आपका देख रहे हैं ग्यारह का गुणज ही है, अर्थात देखिए ग्यारह से अगर भाग करेंगे एग्जैक्टली भाग लग जाएगा। ये भी ग्यारह का गुणज है, ग्यारह ग्यारह हम कितना होता है एक सौ इक्कीस, ये भी वही एक सौ इक्कीस ही है। और देखिएगा ये जो आपका आया है एक्चुअल में ये है क्या, 110 जो आया है एक्चुअल में अगर आप देखेंगे तो यहां से आपको समझ में आएगा कि देखिए जो आपका संख्या है, मूल संख्या है, जो आपका मूल संख्या है उसको आप उठाइए और उन उसके अंकों को आप जोड़िए, उसके अंकों को आप क्या करिए जोड़िए। जैसे तीन और सात कितना हुआ, तो आप बताएंगे तीन और सात होता है दस, और दस को आप ग्यारह से इंटू कर दीजिए, कितना हो जाएगा आपका एक सौ दस। समझ पा रहे हैं? देखिए इसको आप जोड़िए, आठ और तीन कितना हुआ ग्यारह, ग्यारह को आप बारह, ग्यारह को आप ग्यारह से इंटू करिए, कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस। समझ पा रहे हैं? देखिए इसका ये मूल संख्या के अंकों को आप जोड़िए, कितना होगा ग्यारह, ग्यारह ग्यारह हम कितना हो जाएगा आपको एक सौ इक्कीस। समझ पा रहे हैं? अर्थात कोई भी दो अंकों की संख्या और उसके अंकों को पलटने के बाद बने संख्या का योग जो होता है हमेशा ग्यारह का मल्टीपल होता है। एक चीज आप कान जो है अपने दिमाग में आप रख लीजिए इसको कि कोई भी दो अंकों की संख्या और उसके अंकों को पलटने के बाद जो बना गया संख्या है, उन दोनों का योग जो होगा हमेशा ग्यारह का मल्टीपल होगा और उसका डिफरेंस जो होगा हमेशा नौ का मल्टीपल होगा। देखिए नौ का मल्टीपल नहीं है, डिफरेंस अगर आप लेते हैं तो नौ का मल्टीपल है, नौ चौक छत्तीस, नौ तीन सत्ताईस, नौ तीन सत्ताईस, समझ पा रहे हैं? अर्थात कुछ भी आप ले लीजिए, आप अपने मन से कुछ कोई भी आपका दो अंक की संख्या लीजिए, उसको आप पलट लीजिए, पलट लेने के बाद उसका सम अगर आप करेंगे तो ग्यारह का मल्टीपल आएगा और उसका डिफरेंस जो आएगा वो नौ का मल्टीपल आएगा। तो आप यहाँ से देख लिए कि आपका जो है ग्यारह का ये मल्टीपल आता है सम हमेशा, और आपका जो डिफरेंस आता है हमेशा नौ का मल्टीपल आता है। और आपको ये भी बताएँ कि ये एक्चुअल में होता क्या है कि ये जो आपका मूल संख्या है उसके अंकों को आप जोड़ लीजिए, ग्यारह से इंटू करिए, वही आपका सम आएगा। जैसे आप देखिए आठ और तीन कितना होगा, ग्यारह, ग्यारह को ग्यारह से इंटू करेंगे वही आएगा, है कि नहीं? कुछ भी आप ले लीजिए, क्लियर है। जैसे अगर आप एक और ले लेते हैं एग्जाम्पल, जैसे अगर हम मान के चलते हैं फिफ्टी एट है, तो फिफ्टी एट अगर इसको हम चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो आप बताएँगे एटी फाइव, इसका सम कितना हो जाएगा, तो आप बताएँगे इसको आप ऐड कर लीजिए ना। चलिए फिर भी हम एक बार ऐड करके दिखा दे रहे हैं, आठ पाँच कितना हो गया तेरह, बचा कितना एक, आठ पाँच कितना होगा तेरह और कितना होगा चौदह। अब देखिए इसको डायरेक्ट इतना नहीं करना है, हम लोग इस तरह से भी समझ सकते हैं कि इसका आप क्या करिए सम कर लीजिए, इसका सम करेंगे आठ और पाँच कितना होता है, तो आप बताएँगे आठ और पाँच तेरह, तेरह को अगर हम ग्यारह से इंटू करेंगे तो वही आएगा वन फोर्टी थ्री ही आएगा। क्लियर है? तो आपको जब भी सम निकालना पड़ेगा, कभी भी अगर आपको बोल दे कि दो अंकों की संख्या और उसके अंकों को पलटने के बाद बना संख्या का योग अगर आपका निकालना हो तो हम लोग क्या करेंगे, मूल संख्या के अंकों का योग निकाल लेंगे और उसको ग्यारह से इंटू कर देंगे, हम लोग योग हम लोग के सामने निकल के आ जाएगा। उसी तरह से जब हमको लोग डिफरेंस निकालना होगा तो हम लोग क्या करेंगे, इसका डिफरेंस निकालेंगे, मूल संख्या के अंकों का जो है अंतर निकालेंगे। अगर अंतर आप यहाँ निकालेंगे कितना हो जाएगा चार, और उसको हम लोग क्या करेंगे नौ से इंटू कर देंगे, नौ चौक छत्तीस। क्लियर है? अब देखिए इसका आप अंतर निकालिए कितना हो जाएगा तीन, नौ से इंटू करिए नौ तिया सत्ताईस। समझ गए? कुछ भी और ले लीजिए, जैसे अगर आपके सामने हम इस तरह से ले लेते हैं एट्टी फोर है, एट्टी फोर है, अगर इसको हम पलट देते हैं तो कितना बन जाएगा फोर्टी एट बन जाएगा, और इसका डिफरेंस लेंगे तो कितना हो जाएगा, तो आप डिफरेंस लेंगे इधर हो गया चौंतीस और दो कितना हो गया छत्तीस, है कि नहीं? यहाँ तो ले चुके थे, तो चलिए और कुछ लेते हैं। जैसे अगर आप ले लें सेवेंटी थ्री नहीं लिए ना, तो अगर आप इस तरह से ले लें सेवेंटी थ्री ले लीजिए, अगर आप इसका पलटने के बाद क्या बन जाएगा संख्या थर्टी सेवन बन जाएगा, तो इसका डिफरेंस आप देखिए कितना हो जाएगा तेईस और तेरह, नहीं तो आप डायरेक्ट यहाँ से लीजिए, डिफरेंस कितना होगा चार छत्तीस आएगा, देख लीजिए आप, इसका भी कितना आएगा छत्तीस ही आएगा। अब देख लीजिए कहीं से भी कितना आ जाएगा आपका छत्तीस दूनी बहत्तर है, कितना होगा तिहत्तर, अर्थात इसका डिफरेंस भी कितना आएगा छत्तीस आएगा। तो यहाँ से आपको जो है दो तीन बात जो है समझ में आना चाहिए कि सबसे पहले संख्या जो है पलटने के बाद कब बड़ा बनता है कब छोटा बनता है। तो आपको बताएँ कि अगर मूल संख्या का इकाई अंक अगर बड़ा है तो पलटने के बाद बड़ा बनेगा, अगर इकाई अंक छोटा है तो पलटने के बाद छोटा बनेगा। सेकंड चीज क्या बताएँ कि अगर कोई भी दो अंकों की कोई भी संख्या है और उसके अंकों के पलटने के बाद संख्या जो भी बनता है उन दोनों का जो सम होगा हमेशा ग्यारह का मल्टीपल होगा और उसका जो डिफरेंस होगा हमेशा नौ का मल्टीपल होगा। और आपको यह भी बताएँ कि अगर योग निकालना हो तो हम लोग डायरेक्ट कैसे निकालेंगे, मूल संख्या के अंकों को योग कर लेंगे, उसको ग्यारह से इंटू कर देंगे, आपका आ जाएगा। और कभी भी अगर आपको डिफरेंस निकालना होगा तो आप क्या करेंगे, मूल संख्या के अंकों को आप अंतर निकालेंगे और उसको नौ से इंटू करेंगे, आपका अंतर निकल जाएगा। तो इतना अगर आप समझ गए हैं तो हम लोग जो है धीरे धीरे अब डायरेक्ट क्वेश्चन पे ही चलेंगे, लेकिन फिर भी जो है आपको कुछ और जो है समझाना चाह रहे हैं, इसी के आधार पे आप समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। देखिए अगर आपको हम पूछें, क्या पूछें कि अगर कोई संख्या है, कोई भी दो अंकों की कोई संख्या है, क्या है एक्स वाई कोई संख्या है, क्लियर है, एक्स वाई कोई संख्या, अगर इसके अंकों को अगर हम पलट देते हैं तो संख्या क्या बनेगा, तो आप बताएँगे वाई एक्स बनेगा। बनेगा कि नहीं बताइएगा, वाई एक्स ही बनेगा। और अगर हम बोल दें कि इसका जो डिफरेंस है टोटल कितना है, छत्तीस है, कितना है, छत्तीस है, तो बताइए इस संख्या के अंकों का अंतर आप निकाल सकते हैं। अब इजीली निकाल लेंगे, निकाल पाएँगे। क्या बोले कि कोई भी दो अंकों की एक संख्या है एक्स वाई, उसके अंकों के बाद पलटने के बाद आपका संख्या क्या बनेगा, वाई एक्स बनेगा, और उसका डिफरेंस जो दिया है वो कितना दिया है, छत्तीस दिया है। और आपसे हम क्वेश्चन क्या किए हैं कि बताइएगा उस संख्या के अंकों का अंतर कितना है, तो आप नहीं निकाल पाएँगे, इजीली निकाल लेंगे। आप जानते हैं कि इसको अगर हम नौ से भाग कर दें, इसको हम नौ से भाग कर दें तो जो आएगा चार, वो क्या आएगा, इसी का तो अंतर आएगा। समझ गए, इसी का अंतर आएगा कि नहीं। यहाँ क्या कर रहे थे, यहाँ हम लोग पहले अंतर ले रहे थे, उसके बाद नौ से इंटू कर रहे थे। यहाँ भी तो मेरा वही है। अगर आप देखेंगे 84 का यहाँ उठा लीजिए, 84 में 84 माइनस फोर्टी में हम लोग क्या कर रहे थे कि इसका जो है डिफरेंस ले रहे थे, कितना डिफरेंस आया चार, और उसको नौ से इंटू कर रहे थे तो मेरा कितना आया, छत्तीस आया, है कि नहीं, छत्तीस आया। तो आप देखेंगे अब फिर से हम ऑपोजिट आपसे पूछ रहे हैं, क्या पूछ रहे हैं कि कोई भी दो अंक की कोई संख्या है, उसके अंकों को पलटने के बाद जो संख्या बनेगा उन दोनों का डिफरेंस सपोज that अगर 36 आया, क्वेश्चन में आपका यही डाटा दिया रहता है, इसीलिए इस पे हम आपको थोड़ा सा जो है प्रैक्टिस करवा रहे हैं ताकि आप क्वेश्चन पे जो है इजीली पकड़ बना सकें। तो आपको क्या बताएँ कि अगर 36 है तो आपसे क्या पूछें कि बताइएगा मूल संख्या के आपके अंकों का अंतर कितना होगा। तो आप क्या करेंगे कि तुरंत जो है आप क्या करेंगे, नौ से उसको भाग कर लेंगे। समझ गए, नौ से आप भाग करेंगे अर्थात चार, तो समझ में आ गया कि x minus Y जो होगा वो कितना होगा, चार होगा। कितना होगा, चार होगा। जैसे एक दो एग्जाम्पल और ले लेते हैं, जैसे इसी का हम एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे मान के चलते हैं कि कोई भी एक संख्या है एक्स वाई, इस बार आपको संख्या नहीं दे रहे हैं, डायरेक्ट हम आपको जनरल फॉर्म दे रहे हैं कि कोई भी एक संख्या है एक्स वाई, एक्स वाई कोई संख्या है, इसके अंकों को पलटने के बाद क्या बनेगा? तो आप बताएँगे वाई एक्स बनेगा। और मान के चलते हैं इसका डिफरेंस जो आया है वो कितना आया है? सत्ताईस आया है। कितना आया है आपका? सत्ताईस आया है। तो बताइएगा ये मूल संख्या के अंकों का अंतर कितना होगा? तो मूल संख्या के अंकों का अंतर कितना होगा? तो हम लोग क्या करेंगे? डायरेक्ट कुछ नहीं, सात, इसमें नौ से हम लोग केवल क्या करेंगे? भाग कर देंगे। अगर नौ से भाग करने पर जितना आया, कितना आया? तीन आया। इसका मतलब इसका डिफरेंस भी कितना आना चाहिए? तीन आना चाहिए। अर्थात एक्स माइनस वाई कितना हो जाएगा? तो आप बताएँगे तीन आएगा। क्लियर है कितना आएगा? आप बताएँगे तीन आएगा। क्लियर है? इसी तरह से अगर हम आपको योग दे दें, अर्थात सम, जैसे अगर मान के चलते हैं, जैसे इसका एग्जाम्पल हम लेते हैं, एक कोई संख्या है, जैसे यहाँ जो है हम लिए हैं आपका 83, 83, 38। जैसे आप देखिए कोई भी आपका एक जनरल फॉर्म है, मान के चलते हैं कि कोई संख्या है एक्स वाई, अगर इसके अंकों को अंकों को अगर पलट देते हैं तो वो संख्या क्या बन जाता है? वाई एक्स बन जाता है। और इन दोनों का जो योग है वो आपका जो भी होगा, जैसे मान के चलते हैं एक सौ इक्कीस होगा, कितना होगा? एक सौ इक्कीस होगा। तो बताइए इसका अगर हम योग निकालने पूछ, योग पूछ लें कि बताइएगा ये जो मूल संख्या है, ये जो आपका मूल संख्या है, क्या इसके अंकों का योग आप बता सकते हैं? अंकों का योग कहने का अर्थ ये होगा कि ये अंक और ये अंक का योग कितना होगा। यहाँ हम लोग डिफरेंस निकालेंगे, लेकिन यहाँ हम लोग क्या निकालेंगे? योग। क्यों? क्योंकि इस बार हम लोग जोड़ रहे हैं और आपको सम दिया रहेगा वहां क्वेश्चन में। समझ पा रहे हैं? तो आप तुरंत क्या करेंगे, इसको ग्यारह से भाग कर लेंगे। ग्यारह से भाग करेंगे कितना आ जाएगा? ग्यारह। तो आप तुरंत बताएंगे कि एक्स प्लस वाई आपका ग्यारह होगा। अगर इतना आप अगर समझ गए होंगे तो आपको क्वेश्चन में जो है थोड़ा सा भी दिक्कत नहीं होगा। और हम लोग अब चलते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन पे। अब देखिएगा मुश्किल से मुश्किल अगर आप समझ गए तो फिर आपको पांच सेकंड से भी कम लगेगा, लेकिन हम आपको समझाएंगे तो थोड़ा सा टाइम तो आपका लगेगा। क्लियर है? तो आप ध्यान से केवल एक दो क्वेश्चन समझिए, उसके बाद जो है आप आठ क्वेश्चन खुद बाय खुद सॉल्व कर लेंगे। देखिएगा ध्यान से। अब हम लोग डायरेक्ट चलते हैं क्वेश्चन पे। देखिएगा ये आपका क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है, इसको आप सॉल्व करने की कोशिश करिए खुद से। और देखिए क्या है, पहले आप वीडियो को पॉज करिए और आप खुद से जो है क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करिए। हम थोड़ा सा पीछे हटेंगे और खुद से सॉल्व करने की कोशिश करिए, देखिए क्या आपसे हो पाता है। देखिएगा अब हम जो है इसको सॉल्व करवाते हैं। देखिए क्वेश्चन में दिया क्या है, क्वेश्चन में क्या दिया है कि दो अंकों वाली संख्या में 18 जोड़ने पर उस संख्या के अंक आपस में बदल जाते हैं। कहने का अर्थ यह होगा कि कोई आपका जो है दो अंकों की कोई संख्या है, मान के चलते हैं एक्स वाई है, और उस क्या बोल रहा है कि दो अंकों वाली संख्या में अगर हम 18 जोड़ देते हैं तो आपका जो है उस संख्या के अंक आपस में बदल जाते हैं। अर्थात तो अंक क्या हो जाता है, वाई के जगह एक्स हो जाता है, एक्स के जगह वाई हो जाता है, अर्थात इस प्रकार से कुछ चेंज हो जाता है। कब? जब 18 हम इसमें जोड़ते हैं। तो कहने का अर्थ ये हुआ कि इसका अंतर भी 18 होगा। सिंपल सा सवाल है कि अगर इसमें अगर 18 जोड़ दें तो आपका ये बन जाता है, इसका मतलब इन दोनों का डिफरेंस कितना हुआ, तो बताएंगे 18। क्लियर है, 18 ही होगा। अब देखिएगा बदल जाते हैं तो अंकों का गुणनफल आठ है। अंकों का गुणनफल देखेंगे आठ है तो यहाँ से भी आप ऑप्शन काट सकते हैं। जैसे आप देखिए ये आपका कट जाएगा, लेकिन एक ऑप्शन से काटने से कोई फायदा है नहीं, तो एक ऑप्शन काट सकते हैं क्योंकि आपका जो है अंकों का गुणनफल आठ होना चाहिए, लेकिन यहाँ तीन दूनी छः ही हो रहा है, इसमें आठ हो रहा है, इसमें आठ हो रहा है, इसमें आठ हो रहा है। क्लियर है? तो ये आप काट सकते हैं। अब देखिएगा ये कितना हो गया आपका, अठारह हो गया। तो आपको अभी बताए थे कि जब अंतर पता हो तो हम मूल संख्या के अंकों का अंतर भी हम निकाल सकते हैं। निकाल सकते हैं कि नहीं? आप बताइए, जब इसका जो है अंतर अगर 18 है तो बताइएगा मूल संख्या के अंकों का अंतर कितना होगा। आप बताइए, अभी आपको पीछे से बताएँ कि अगर कोई भी संख्या के अंकों को पलटने के बाद जो संख्या बने, अगर उन दोनों का डिफरेंस अगर आपको दे दे, और आपको यह पता है कि नौ का ही मल्टीपल होगा, जो भी डिफरेंस होगा वो नौ का ही मल्टीपल होगा, और उसका अगर डिफरेंस दे दे तो हम जो है मूल संख्या के अंकों का अंतर निकाल सकते हैं। निकाल सकते हैं कि नहीं? अभी आपको बताएँ कितना अठारह है, आप क्या करेंगे, नौ से भाग कर देंगे, कितना आया दो। तो आपको समझ में आ गया कि एक्स और वाई का डिफरेंस कितना है, तो बताएँगे एक्स और वाई का डिफरेंस कितना है, दो है। तो इसमें क्या दो था, नहीं था, क्या इसमें दो है, तो आप बताएँगे नहीं है। अब थोड़ा समझिएगा, सेकंड, एक सेकंड आप जो है ध्यान दीजिए, उसके बाद आपके लिए बहुत ही क्वेश्चन आसान ही रहेगा आगे का। अब बताइएगा, आप बोलेंगे कि 24 होगा कि 42 होगा, क्वेश्चन में पूछा है संख्या ज्ञात करें। अब बताइए, आप 18 जोड़ने पे आपका जो है संख्या बड़ा बन रहा है, क्या बन रहा है, 18 जब आप जोड़ रहे हैं तो आपका संख्या बड़ा ही बनेगा। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि मूल संख्या जो होगा उसका इकाई अंक छोटा होगा। आपको बताइए कि बड़ा संख्या कब बनेगा, अभी दे यही आपको केवल समझना है, लास्ट यही समझाएँगे, उसके बाद जो है आपको कुछ भी नहीं समझना है, आपका जो है क्वेश्चन खुद बाय खुद बन जाएगा। समझिएगा क्या बोलें कि आप कंफ्यूज यहाँ होंगे कि 42 यहाँ आंसर होगा कि 24 आंसर होगा। आप बताइए कि बोला है कि 18 जोड़ने पर आपका संख्या जो है क्या हो जाता है, बदल जाता है। तो बदल जाता है तो आप बताइए अगर आप 18 जोड़ रहे हैं तो आपका संख्या बड़ा बनेगा, तो बड़ा कब संख्या बनता है बताइए, बड़ा संख्या कब बनता है, तो आप बताएँगे जब आपका जो है संख्या कब आपका बड़ा बनता है। तो देखिए एक सेकेंड, ठीक है, देखिए तो संख्या आपका कब बड़ा बनता है, तो आप बताएँगे संख्या तब बड़ा बनेगा जब मेरा मूल संख्या का इकाई अंक बड़ा होगा। यही तो बताएँ कि अगर कोई भी संख्या का इकाई अंक बड़ा है तो पलटने के बाद बड़ा बनेगा, अगर छोटा है तो छोटा बनेगा। तो अब देखिए आपको बड़ा बनाना है तो इकाई अंक चार है, यहाँ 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 आपका चार है, यहाँ दो है, तो ये बड़ा है तो यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। ये क्यों नहीं हुआ, क्योंकि इकाई अंक आपका जो है दो है, और आप जानते हैं कि इकाई अंक जो है आपका दहाई अंक से छोटा है, क्योंकि चार और दो में आपका बड़ा कौन हुआ, चार हुआ, तो आपका दहाई अंक बड़ा है। और अगर इसको आप पलटेंगे तो बयालीस को अगर पलटेंगे तो आपका चौबीस बनेगा, बड़ा नहीं बनेगा, बस मतलब आपका छोटा बन जाएगा। और आपको यहाँ दिखाई दे रहा है कि जोड़ना है, क्या करना है आपको, जोड़ना है, क्लियर है। तो इसीलिए क्या होगा आपका चौबीस जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा।
उम्मीद करते हैं कि आपको जो है समझ में आ गया होगा। जैसे आप देखिए चौबीस चौबीस में अगर आप अठारह जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? बयालीस बन गया। और देखिए चौबीस का जो है आपका क्या उल्टा होता है? बयालीस ही होता है। समझ गए? तो उम्मीद करते हैं कि आप ये समझ रहे होंगे, आपको इतना लिखने की कोई जरूरत नहीं है। और अगर कुछ भी कंफ्यूजन होगा, पाँच दस परसेंट बीस परसेंट जो भी अब कंफ्यूजन है उसको हम लोग आगे अभी जो है देख लेंगे। क्लियर है? अब देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, इस क्वेश्चन को आप खुद से करने की कोशिश करिए एक बार। क्या बोला गया देखिए, एक दो अंकों की संख्या के अंकों का योग कितना ग्यारह है। अंकों का योग ग्यारह दे दिया है कि जो भी संख्या है उसका अंकों का योग ग्यारह है। अंकों का योग दिया, ध्यान दीजिएगा, अंकों का योग क्या होता है, अर्थात ये अगर अंक है तो नौ और दो ग्यारह, यहाँ छः पाँच ग्यारह, यहाँ भी ग्यारह, यहाँ भी आपका ग्यारह ही हो रहा है, तो आप एक भी ऑप्शन नहीं काट सकते। यदि हम उसके अंकों को परस्पर बदल देते हैं तो बनी हुई नई संख्या मूल संख्या से 45 कम हो जाता है। आप देखिए 45 कम हो जाता है, ध्यान दीजिएगा, बढ़ रहा है कि घट रहा है, आप बताएँगे घट रहा है, कम हो रहा है, इसको भी ध्यान दीजिएगा। कहने का अर्थ यह हुआ कि अगर कोई संख्या एक्स वाई है उसके अंकों को पलट दें तो वाई एक्स बन जाएगा और इन दोनों का डिफरेंस मेरा कितना दिया है, 45 दिया है। तो आप जानते हैं कि अगर अंतर 45 दिया है तो बताइएगा ये मूल संख्या के अंकों का अंतर कितना होगा, तो आप बताएँगे अगर अंतर दिया है तो उसको 9 से भाग करिए, कितना शेषफल आता है 5। इसका मतलब एक्स माइनस वाई कितना होगा, आप बताएँगे 5। देखिए 5 कहाँ हो रहा है, देखिएगा 5 कहाँ हो रहा है, क्या यहाँ 5 हो रहा है, यहाँ 7 हो रहा है, कट गया, यहाँ 5 हो रहा है, 1 हो रहा है, यहाँ कितना हो रहा है, यहाँ 1 हो रहा है, यहाँ कितना अंतर है, तो आप बताएँगे 8 में 3 जाएगा आपका 5 होगा, यही आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्या किया, कुछ किए नहीं, तो आपको इस तरीके से सॉल्व करना है, चुटकियों में जो है आप आंसर ले आएँगे। आगे बढ़ते हैं, देखिएगा अब आपके लिए जो बस मजा ही मजा है, अगर आप समझ गए हैं तो, और आपको जो है बहुत ही आराम से समझाए हैं, उम्मीद करते हैं कि 95% लोग तो समझ ही गए होंगे। अगर 5% नहीं समझ पाए तो उसको एक, एक बार फिर से जो है आप वीडियो देखिएगा, आप समझ जाएँगे। देखिए क्या बोला है कि दो अंकों वाली संख्या के अंकों का योग कितना है, 9 है। अंकों का योग 9 दे दिया है, लेकिन इससे आप जो है ऑप्शन नहीं काट सकते हैं, एक दो कर सकता है लेकिन सब नहीं। जब संख्या में 27 जोड़ा जाता है तो अंकों के स्थान आपस में बदल जाते हैं, तो संख्या ज्ञात करिए। अर्थात कहने का अर्थ यह हुआ कि एक संख्या एक्स वाई है, उसके अंकों को पलट देने के बाद जो है आपका वाई एक्स बन जाता है और इसका डिफरेंस कितना दिया है, 27 दिया है। तो बताइएगा ये मूल संख्या जो होगा इसका अंतर कितना होगा, अंकों का अंतर कितना होगा, तो आप बताएँगे 9 से भाग करिए कितना आया, 3। इसका मतलब जो है मूल संख्या के अंकों का अंतर 3 होगा। कितना होगा, आप बताएँगे 3 होगा। तो आप देखिए 3 यहाँ कितना है अंतर, तो आप बताएँगे 3 नहीं है, यहाँ आपका एक है, ये कट गया, ये कट गया, ये आपका यहाँ 3 है, यहाँ 3 है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ हो सके कुछ लोग कंफ्यूज कर जाएँगे, लेकिन ध्यान दीजिएगा कंफ्यूज नहीं करेंगे। सबसे पहले तो आपको यही बताए हैं। अब देखिएगा क्या बोला है कि जब संख्या में सत्ताईस जोड़ा जाता है तो अंकों का स्थान आपस में बदल जाता है। अर्थात सत्ताईस जब जोड़ें तो आपका क्या हो गया, अंक पलट गया। इसका मतलब संख्या आपका बड़ा बनाना है। क्या बनाना है? बड़ा बनाना है, क्योंकि जोड़ रहे हैं, अगर जोड़ेंगे तो संख्या आपका पहले की संख्या से ज्यादा ही बड़ा बनेगा। तो आप बताइए कि आपको जो है जब बड़ा बनाना होता है तो आप कब बड़ा बनाएँगे? तो आप बताएँगे मूल संख्या का अगर इकाई अंक बड़ा होगा तो ही बड़ा बन सकता है। समझ पा रहे हैं कि नहीं? तो अब देखिए मूल संख्या कौन हो सकता है? तो अब देखिए इसमें क्या आपका बड़ा है, क्या इसमें आपका बड़ा है? तो आप देखेंगे ये तो वैसे भी कट गया, सॉरी सॉरी आपको जो है इतना देखना भी नहीं था। तीन, यहाँ तीन कहाँ अंतर है, पांच है, ये कट गया, ठीक है। लेकिन सपोज that अगर होता तो हम लोग देखते हैं कि बड़ा वही, अगर बड़ा बनाना है तो हम लोग क्या करते हैं, क्या करते हैं हम लोग, जिस संख्या का आपका इकाई अंक बड़ा होता वही मेरा राइट आंसर होता। लेकिन यहाँ तो आपका जो है तीन ऑप्शन कट गया, तो आपका कौन बचा, यही बचा, यही आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा। देखिए अगर आप 36 में, अगर आप 36 में ट्वेंटी सेवन अगर आप जोड़ देते हैं तो आपका कितना हो जाएगा, तेरह और आपका तिरसठ। देखिए हो गया कि नहीं, क्लियर है। तो इस तरीके से जो हम इसको सॉल्व कर लेंगे, तुरंत चुटकियों में जो है हम लोग सॉल्व कर लेंगे। कुछ लोग जो है ऑप्शन चारों चेक करेंगे तो आपको वो भी नहीं करना है, उसमें भी आपको टाइम लगेगा। देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या बोला है कि एक दो अंकों की संख्या के अंकों का योग तेरह है, अंकों का योग दे दिया तेरह है। यदि उन अंकों को आपस में बदल दिया जाता है, आपस में बदल दिया जाता है तो संख्या सत्ताईस घट जाती है, संख्या इस बार घट गया है, क्लियर है। तो बदली हुई संख्या क्या है, देखिएगा यहाँ आपको मूल संख्या नहीं पूछा है, पीछे आपको पूछ रहा था संख्या क्या है, यहाँ पूछा नहीं बदली हुई संख्या क्या है, अर्थात जो बदले हैं वो संख्या इस बार पूछा है, क्लियर है। अर्थात मूल संख्या का विपरीत आपको बताना है। तो आप देखिएगा तो आपको अंतर कितना दिया, सत्ताईस दिया है, कितना दिया सत्ताईस। आपको क्या करना है, नौ से भाग करना है, नौ से भाग करेंगे कितना आएगा, तीन आएगा, कितना आएगा, तीन आएगा। तो आपको अगर यहाँ पे यहाँ देखेंगे तो तीन आपका यहाँ आ रहा है, ये हो सकता है, ये कभी भी नहीं होगा क्योंकि अंतर यहाँ देख रहे हैं ये आ रहा है, ये भी हो सकता है। लेकिन आप बताइएगा सत्ताईस घट जाता है, तो बताइए संख्या के अंकों को पलटने के बाद आपको छोटा बनाना है क्योंकि घट जा रहा है, है कि नहीं, मूल संख्या से घट जा रहा है, तो छोटा कब बनता है, जब आपका इकाई अंक जो अब आपका जो है छोटा होता है। तो अब देखिए छोटा किसमें है, इसमें है कि इसमें है, तो आप बताएँगे छोटा आपका इसमें है, क्लियर है। तो ये आपका मूल संख्या होगा, लेकिन यहाँ मूल संख्या नहीं पूछा है, पूछा है बदली हुई संख्या बताइए। तो बदली हुई संख्या कौन होगा, ये होगा, सिंपल है, है कि नहीं। अगर यहाँ पूछा रहता हमको, ये नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पूछा है बदली हुई संख्या क्या, मूल संख्या तो यही होगा क्योंकि ये 85 है, इसको अगर आप पलट दें तो 58 हो जाएगा, जो आपका 27 घट जाएगा। लेकिन ये नहीं पूछा है मूल संख्या, पूछा है बदली गई संख्या क्या है, तो 58 होगा। समझ गए। चलिएगा आगे बढ़ते हैं।
देखिए, इसको आप पढ़िए, खुद से करिए। क्या बोला है कि दो अंकों वाली संख्या का योग कितना है? नौ है। जब अंकों के स्थान आपस में बदल दिए जाते हैं तो संख्या 45 कम हो जाता है। कम हो जाता है, इसको भी ध्यान रखना है, बढ़ रहा है कि घट रहा है। अब 45 कितना हो जाता है? कम हो जाता है, अर्थात तो उन दोनों संख्या का, अर्थात जो भी संख्या है उसके अंकों को पलटने के बाद जो संख्या आपका बना है उन दोनों का डिफरेंस 45 है, ये तो पता चल गया। अब हम लोग क्या करेंगे कि मूल संख्या का जो है, मूल संख्या के जो है अंकों का अंतर निकालेंगे। तो अंकों का अंतर आप निकालेंगे तो आप कैसे निकालेंगे, इसको हम लोग नौ से पहले भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा पांच। तो आपको समझ में आ चुका है कि आपका जो है मूल संख्या के अंकों का अंतर कितना आएगा, पांच ही आएगा। लेकिन आप ध्यान दीजिएगा बदली हुई संख्या इस बार भी पूछा है, तो हम लोग पहले देख लेते हैं कि मूल संख्या क्या है, उसी का आपका ऑपोजिट आपका आंसर होगा। तो आप देखिएगा पांच, पांच यहाँ अंतर है नहीं है, ये कभी नहीं हो सकता। यहाँ कितना है, तीन अंतर है, कभी नहीं हो सकता। अब यहाँ भी पांच है, यहाँ भी पांच है, तो आप बताइए कौन होगा। तो अगर आप देख रहे हैं कि आपका जो है पैंतालीस कम हो जाता है, तो पैंतालीस कम हो जाता है, इसका मतलब क्या हुआ कि आपको जो है ऐसा संख्या लेना है जिसका इकाई अंक छोटा होगा, वो आपका मूल संख्या होगा। बार बार बोल रहे हैं वो आपका मूल संख्या होगा, आंसर नहीं होगा। यहाँ बदली हुई संख्या पूछा है, तो आप देखिए आपका इकाई अंक किसका छोटा है, इसका छोटा है कि इसका छोटा है, तो आप बताएंगे इकाई अंक इसका छोटा है, है कि नहीं। यहाँ इकाई अंक छोटा है, दहाई अंक बड़ा है, यहाँ आपका इकाई अंक बड़ा है, आपका दहाई अंक छोटा है, तो आपका ये मूल संख्या होगा। लेकिन आपको विपरीत पूछा है, बदली हुई संख्या पूछा है, तो बदली हुई संख्या कौन हो जाएगा आपका, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। कौन हो जाएगा आपका, उसी का जस्ट अपोजिट ले लेना है, तो कौन हो जाएगा आपका, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। क्लियर है? तो अब देख लीजिए, अगर सेवेंटी टू को, सेवेंटी टू को अगर आप पलट देते हैं तो कितना बन जाएगा, ट्वेंटी सेवन, और कितना आपका चेंजिंग आ गया, तो बारह में पाँच चला गया, बारह में सात चला गया पाँच, छः में दो चला जाएगा पाँच। देखिए पैंतालीस घट गया कि नहीं। तो आपको जो है पूछा है बदली गई संख्या, इसलिए क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। चलते हैं आगे, देखिएगा इसको आप सॉल्व करिए। क्या बोला है कि दो अंकों वाली एक संख्या के अंकों का योग कितना है, दस है। जब अंक आपस में बदल दिए जाते हैं तो संख्या छत्तीस कम हो जाता है। छत्तीस कम हो जाता है, कहने का अर्थ ये हुआ कि आपका जो मूल संख्या है और आपका जो है अंकों के पलटने के बाद जो संख्या बना है उन दोनों का डिफरेंस कितना है, छत्तीस है। तो इसका मतलब इसका अंतर कितना होगा, तो बताएंगे नौ से भाग करिए, आपका कितना होगा, चार होगा। नौ चौक छत्तीस, चार होगा। इसका मतलब यहाँ भी पूछा है बदली हुई संख्या बताना है, तो मूल संख्या पता कर लेते हैं, तो चार आपका अंतर आना चाहिए। यहाँ कितना है, छह अंतर है, अंकों का अंतर कितना है, छह है, यहाँ कितना है, चार, ये हो सकता है, यहाँ भी चार है, यहाँ आपका जो है छह है, इसीलिए कट गया। आप ध्यान दीजिएगा क्या बोला है, छत्तीस कम हो जाता है। क्या बोल रहा है, छत्तीस कम हो जाता है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि आपका जो है जो भी मूल संख्या होगा उसका इकाई अंक छोटा होगा। तो इकाई अंक छोटा होगा, इसका छोटा है कि इसका छोटा है, आप बताएंगे इसका छोटा है, तो मूल संख्या आपका ये हुआ, लेकिन पूछा है बदली हुई संख्या, तो आंसर कौन होगा आपका, ये होगा। समझ गए, कौन आंसर होगा आपका, ये होगा।
देखिए कितना समय लग रहा है है कि नहीं? और आपको बहुत धीरे धीरे बता रहे हैं ताकि आप समझ पाए। अब चलिएगा, थोड़ा सा यहाँ जो है आपका टाइप चेंज हुआ, टाइप नहीं चेंज हुआ है, बस योग यहाँ आपका आ गया। तो योग में आपको बताए हैं क्या करना होता है। दो अंकों की एक संख्या और उसके दोनों अंकों के स्थान आपस में बदलने के बाद प्राप्त संख्या का योग जो है 132 है। क्या बोला है कि एक कोई संख्या है, उसके अंकों को बदलने के बाद जो बना संख्या, उन दोनों का जो योग है वो कितना है? 132 है। तो आपको हम बताए हैं कि अगर इस प्रकार से जब आए तो आप क्या करिए, इसका आप जो है मूल संख्या के अंकों का योग आप निकाल लीजिए। तो इसका योग कैसे निकालते हैं, आपको बताएँ कि जितना आपका योग दिया होता है उसको आप 11 से क्या करिए, भाग करिए। 11 से भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, बताएँगे ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह दूनी कितना होता है बाईस, अर्थात बारह। तो आप समझ में आ गया कि जो मूल संख्या होगा उसके अंकों का योग कितना होगा, आप बताएँगे बारह होगा। कितना होगा, बारह होगा। क्या यहाँ बारह दिखाई दे रहा है आपको? क्या बारह है? दस है। यहाँ कितना है? दस है। यहाँ कितना है? आठ है। यहाँ कितना है? बारह है। यही आंसर होगा। समझ गए? देखिए 84 है, इसके पलट दीजिए 48 हो जाएगा। और आप यहाँ देखेंगे कितना, आठ चार बारह, आठ चार बारह कितना होगा, तेरह, एक सौ बत्तीस। समझ गए? तो आपको ये अप्रोच लगाना है और आप चुटकियों में कुछ ही सेकंडों में आप आंसर कर जाएँगे। देखिएगा आगे भी देख रहे हैं, देखिएगा यहाँ भी आपका जो है उसी टाइप का क्वेश्चन है कुछ। देखिएगा क्या बोला है कि एक दो अंकों की संख्या का योग और उसके अंकों को आपस में बदल देने के, देने से बनी संख्या का योग कितना है, निन्यानवे। इस बार जो है कोई संख्या है उसके अंकों को पलटने के बाद जो संख्या बना है उसका योग जो है 99 दिया है। तो पूछ क्या रहा है, यदि दोनों अंकों का, दोनों अंकों का तीन अंतर है तो संख्या क्या है। तो बस हमको पहले ये देखना है कि इसका योग कितना होगा। तो इसका योग जो होगा इसको आप ग्यारह से भाग करिए, आपको पता चल जाएगा कितना हो जाएगा, नाइन होगा। तो आप देखिए नाइन कहाँ कहाँ है, तो आप देख रहे होंगे सात दो आपका नौ होता है, यहाँ भी नौ है, यहाँ भी नौ है, यहाँ भी नौ है। चलिए ठीक, कोई बात नहीं। लेकिन अगर दूसरा आप देखेंगे, दूसरा जो आपको डाटा है तीन अंतर होना चाहिए। क्या यहाँ तीन अंतर है? नहीं है। क्या यहाँ तीन अंतर है? नहीं है। यहाँ तीन अंतर है, यहाँ है, यही हो सकता है, ये भी नहीं हो सकता। क्लियर है? तो इस तरीके से जो है आपको सॉल्व करना है। चलिए और भी क्वेश्चन है, इसको भी देखते हैं। क्या बोला है कि दो अंकों की संख्या के अंकों का योग कितना है? पांच है। और क्या बोला है, जब अंक उलट दिए जाते हैं तो संख्या नौ कम हो जाता है। अर्थात कोई दो अंकों की संख्या था, उसके अंकों को पलटने के बाद जो आपका संख्या बना उन दोनों का डिफरेंस कितना दिया है, नाइन दिया है। तो आप बताइए इसका डिफरेंस, आप बताइए मूल संख्या के अंकों का डिफरेंस आप निकाल सकते हैं? निकाल सकते हैं। इसको नौ से भाग करेंगे, जितना आएगा उतना ही होगा। कितना आएगा? नौ है। अर्थात x माइनस वाई कितना होगा? नौ होगा। क्या यहाँ x माइनस वाई नौ है?
सॉरी कितना होगा? एक होगा। तो आप देखिए यहाँ एक है है, ये हो सकता है, ये है, नहीं, तीन है, ये कट गया, ये भी कट गया। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, नौ कम हो जाता है। तो आपको पता है कि जब छोटा कब बनता है, पलटने के बाद आपको छोटा अगर बनाना है तो कब बनेगा? जब मेरा इकाई अंक छोटा होगा। तो इकाई अंक छोटा इसका है कि इसका है? तो आप बताएँगे इकाई अंक जो है छोटा इसका है है कि नहीं? तो आपका कौन हो जाएगा ये? क्या पूछा है? तो परिवर्तित संख्या क्या? तो मूल संख्या तो आपका कितना हो जाएगा? थर्टी टू हो जाएगा। मूल संख्या कितना हो जाएगा? थर्टी टू, लेकिन परिवर्तित संख्या पूछा है, इसीलिए कौन आंसर हो जाएगा? तो आप बताएँगे मेरा आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, क्योंकि परिवर्तित पूछा है तो मूल का जस्ट ऑपोजिट होगा। क्लियर है? चलेगा, आज का लास्ट क्वेश्चन है और देखिए ध्यान से सुनिएगा इसको। क्या बोला है कि दो अंकों की संख्या के अंकों का योग कितना है? नौ है। और इस संख्या का नौ गुना अंकों के उल्टे क्रम से प्राप्त संख्या के दो गुना है, संख्या ज्ञात करिए। देखिए क्या बोला है कि दो अंकों की संख्या के अंकों का योग कितना है? नौ है। अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे, अंकों का योग नौ होना चाहिए। यहाँ आपका देख रहे हैं दस है, कट गया, दस है, कट गया, यहाँ नौ है, यहाँ तीन है, ये भी कट गया, बस एक ही ऑप्शन बचा था, आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो इसको और भी चेक कर सकते हैं। जैसे आप क्या क्या बोला था कि साथ ही इस संख्या का नौ गुना, अर्थात जो भी संख्या है उसका नौ गुना, अठारह इंटू नौ कितना होता है, जो भी होता है, ये जो होगा किसके बराबर होगा? अंकों के उल्टे क्रम से प्राप्त संख्या के दो गुने के बराबर होगा। अर्थात इसको अगर हम पलट देते हैं अठारह को, तो आप कितना बताएँगे? अगर अठारह है, इसको अगर आप पलट दें तो आपका ये संख्या बन जाएगा इक्यासी, और इसका बोला है डबल होना चाहिए। क्या डबल दोनों है? अठारह नौ एक सौ बहत्तर और इक्यासी दूनी कितना होता है? एक सौ बहत्तर, दोनों सेम ही है। तो इतना आपको नहीं करना था, उसी से आपका बन जा रहा था। आपका ऑप्शन कौन हो जाएगा? बी हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। तीन चार बातों पे हम लोग बात किए हैं कि सबसे पहले संख्या बड़ा कब बनता है, फिर हम लोग देखें कि अगर कोई दो अंकों की संख्या है और उसके अंकों को अगर हम लोग पलट देते हैं और उन दोनों का जो सम होता है हमेशा ग्यारह का मल्टीपल होता है और उसका डिफरेंस जो होता है हमेशा नौ का मल्टीपल होता है। और हमें ये भी बताएँ कि आपको जो है कोई भी संख्या के अंकों को आप जोड़ लीजिए, उसको ग्यारह से इंटू करिए, उसका योग वही होगा। और डिफरेंस जब निकालना होगा तो डिफरेंस कैसे निकालते हैं? मूल संख्या के अंकों को आप डिफरेंस जितना निकलता है उसको आप नौ से इंटू कर लीजिए, आपका डिफरेंस वही आपको जो है आने वाला है। क्लियर है? तो हम लोग जो है अच्छे से जो है एक एक बारीकी से जो है सभी कुछ हम लोग देखें और आपको ये जो है टाइप से, इस टाइप से आपका क्वेश्चन आएगा ही आएगा। आप लिख लीजिए और आप प्रैक्टिस इसी मेथड से करिएगा ताकि आपका जो है टाइम ज़्यादा से ज़्यादा बचे। क्लियर है? Basic से कभी भी आपको नहीं बनाना है, ठीक है? तो आज के लिए बस इतना ही, फिर हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.